हेलो बच्चों, आज हमारा क्वेश्चन है एवुलेट। हम एवुलेट करना है 49 मल्टीप्लाई 51। भाई 49 को क्या हम लिख सकते हैं? 50 माइनस वन लिख सकते हैं, और 50 को हम लिख सकते हैं 50 प्लस वन लिख सकते हैं, बिल्कुल हम लिख सकते हैं। ओके, 50 में से वन जाएगा 49 आ जाएगा, और ये मल्टीप्लाई है तो मल्टीप्लाई, और 50 प्लस वन फिफ्टी वन। अब ये हमारा देखो ए माइनस बी और ए प्लस बी की फॉर्म में आ गए। अगर हमारा ए देखो, अगर हमारा ए माइनस बी और ए प्लस बी की फॉर्म में कोई हो तो ये हमारा हो जाता है ए स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर। भाई अगर ए हमारा A minus B A plus B हो तो क्या होता है A square minus B square. तो ये ए हो गया, ये बी हो गया, ये ए हो गया, ये हो गया, तो A minus B A plus B, तो क्या हो जाएगा ए का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर। तो ए का स्क्वायर करेंगे तो ट्वेंटी फाइव हंड्रेड हो जाएगा, माइनस वन हो जाएगा। ओके, अब इसको माइनस करो, टेन में से वन गया नाइन, यहाँ भी नाइन बचे, यहाँ फोर, यहाँ क्या बचेगा हमारा टू, तो ये हमारा आंसर आ गया। ऐसे देखो थर्टी इंटू थर्टी टू, भाई हमें सेम में लाना है तो क्या कर सकते हैं हम भाई, इसको थर्टी को हम क्या कर सकते हैं, थर्टी माइनस वन कर सकते हैं, थर्टी आ जाएगा। ओके, और थर्टी टू को क्या करेंगे, थर्टी वन प्लस वन कर देंगे, थर्टी टू हो जाएगा। अब देखो ए माइनस बी और ए प्लस बी की फॉर्म में आ गया तो क्या होगा, ए स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर, तो हमारा हो जाएगा थर्टी वन का स्क्वायर माइनस वन का स्क्वायर। बट थर्टी वन का square thirty one into thirty one, one three three nine, one six nine, one six, oh sorry nine six one minus one zero six nine, ये हमारा आंसर हो गया। ओके, ऐसे देखो भाई सिक्स हंड्रेड नाइन का स्क्वायर है तो हम इसको क्या लिख सकते हैं, सिक्स हंड्रेड प्लस नाइन का होल स्क्वायर। अगर हमारा ए प्लस बी का होल स्क्वायर होता कोई तो क्या खुलता, A square plus B square plus two A B. भाई तो ए कितना है सिक्स हंड्रेड है तो सिक्स हंड्रेड का स्क्वायर प्लस बी कितना है नाइन है तो नाइन का स्क्वायर, टू ए कितना है सिक्स हंड्रेड है, बी कितना है नाइन। भाई सिक्स हंड्रेड सिक्स गया थर्टी सिक्स, दो जीरो ये है और दो जीरो आएंगे क्योंकि six into six hundred into six hundred, तो ये तो थर्टी सिक्स एक दो तीन चार जीरो प्लस नाइन का एट्टी वन हो जाएगा। सिक्स टू जा ट्वेल्व और ट्वेल्व नाइन जा कितना होता भाई वन हंड्रेड एट और ये दो जीरो। ओके, अब इनको ऐड कर दो, three six zero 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 zero, ठीक है, वन जीरो एट जीरो जीरो और eighty one, one eight eight zero seven three, तो क्या आ रहा three seven zero eight eight one हमारा आंसर आ गया।
यहाँ देखो भाई सेवन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव का स्क्वायर है, तो इसको हम क्या कर सकते हैं, seven hundred plus twenty five का होल स्क्वायर कर सकते हैं। तो ए स्क्वायर मतलब सेवन हंड्रेड का स्क्वायर, बी स्क्वायर मतलब ट्वेंटी फाइव का स्क्वायर प्लस टू, ए कितना है सेवन हंड्रेड है, बी कितना है ट्वेंटी फाइव है। अब देखो भाई सेवन हंड्रेड सेवन सेवन से फोर्टी नाइन और फोर जीरो लग जाएंगे सिंपली। ट्वेंटी फाइव का सिक्स हंड्रेड ट्वेंटी फाइव होता भाई। अब यहाँ देखो ट्वेंटी फाइव टू जब फिफ्टी और फाइव थ्री फिफ्टी और फिफ्टी <clears throat> फाइव सेवन जब थर्टी फाइव, एक जीरो और दो जीरो इसके लग जाएंगे। इनको प्लस कर दो, nine zero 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 zero, okay, three five zero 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 और सिक्स टू फाइव बाई फाइव टू सिक्स फाइव, यहाँ ट्वेल्व हो जाएगा, यहाँ फाइव हो जाएगा, तो क्या आंसर आएगा five two five six two five answer. Okay भाई यहाँ देखो हमारा four hundred nine, four hundred ninety one, तो इसको हम क्या कर सकते हैं फाइव हंड्रेड माइनस नाइन कर सकते हैं। भाई नाइन करेंगे तो नाइन्टी वन आ जाएगा। ओके, तो इसका स्क्वायर, तो अब देखो ए माइनस बी का होल स्क्वायर क्या होता है भाई, A square plus B square minus two A B. भाई ए स्क्वायर मतलब फाइव हंड्रेड का स्क्वायर, बी स्क्वायर मतलब नाइन का square, two minus two A कितना है फाइव हंड्रेड है, बी कितना नाइन, भाई फाइव हंड्रेड का ट्वेंटी फाइव थाउजेंड हो जाएगा। Okay, one ten hundred thousand ten thousand lakh two lakh. Okay, इसको इसको करोगे तो ये आ जाएगा फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव और four zero plus eighty one minus five two ज़ा टेन, टेन नाइन ज़ा नाइन्टी और ये दो जीरो। अब इनको प्लस कर दो भाई, two five zero zero eight one minus nine zero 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 by two five zero zero eight one और कितना nine three zero by one eight, ये जीरो टेन में से नाइन गए वन, यहाँ फोर ये टू, तो क्या two four one zero eight one. Okay.